सत्संग जो अभी आप सुन रहे हैं, ये भी एक योग ही है, लेकिन ये बहुत ही स्थूल रूप में है, बहुत ज़्यादा स्थूल में। इसके बाद वाणी से बोल के किया जाता है, यानी कि आप वाणी से बोल रहे हो, आपकी वाणी का योग हो रहा है, आप राम नाम के साथ जो बोल रहे हैं उसका। उसके बाद उपांशु जप किया जाता है, जिसमें जीभ और होठ हिलते हैं, वो भी एक योग है। उसके बाद मन से योग, मन से योग, मन से योग किया जाएगा। फिर एक बहुत ही सर्वोच्च साधना है, फिर उसका योग होता है। फिर आपने ध्यान सुना होगा, फिर उसका योग होता है। और अंत में जो है वो योग क्या होता है, आत्मा और परमात्मा का मिलन करवाना ही योग है सबसे। लेकिन उसके लिए पहले कोई साधन तो चाहिए ना। सबसे पहला साधन हमारा शरीर, जो ये स्थूल है, इसके बाद ही आगे के हमें रास्ते मिले हैं। जैसे अभी हमने बताया, श्रवण भक्ति, सत्संग सुनना, वाणी का उपांशु, मानसिक प्राण जप और ध्यान। तो ये सब सुनने में तो एक मिनट में हमने सुना दिया, लेकिन करोगे तो ये बड़ा लंबा रास्ता है और ये बड़ा टेढ़ा भी है, क्योंकि ये मन जो है ये बड़ा ही चंचल है। ये बार बार, आज आप यहाँ सुनने आए हो, बाहर जाते ही कोई कहेगा कहाँ सुनने गए, उसे आपके मन में शंका पैदा होगी, क्योंकि ये माया है। माया महाठगनी कर जानी, त्रिगुण फांस लिए कर डोले। तीनों गुणों की फांसी हाथ में लेकर डोलती रहती है वो। सब इन आंखों से जो दिखाई देता है वो माया है। वो भ्रमित करेगी आपको, क्योंकि भगवान ने ये कह रखा माया से कि खबरदार किसी को भी मेरे पास आने दिया तो खबरदार, आने नहीं देती वो, कोशिश हर संभव करती है। लगे लगे साधकों को ना जन्मों से लगे हुए को हटा देती है वो। तो हम और आप क्या चीज़ हैं फिर? तो क्या ऐसा तरीका है जिससे माया हमें भ्रमित ही ना करे? माया उसी को भ्रमित नहीं करती जो निरंतरता से उसके नाम से लगा रहता है, निरंतरता से। चाहे कोई कुछ कहे दुनिया वाला, हमें भी कहते हैं। और हम क्या हैं, भगवान राम जी को, कृष्ण जी को नहीं छोड़ा दुनिया ने, तो उनको भी सबने कहा, छलिया कहा, चोर कहा, वनवासी कहा, पता नहीं न जाने क्या क्या कहा, उनको नहीं पहचाना, उनको गालियाँ दी, तो हमें भी देगी दुनिया। तो दुनिया की परवाह करोगे तो कभी भक्ति नहीं कर पाओगे, कभी उसको पा नहीं सकोगे। कहने वाले तो आप भी हमें हो सकता है कह दो बाहर निकल के, तो कहते रहो, हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हैं? हम कोई गलत काम नहीं कर रहे। सबसे अच्छा कर्म है परमात्मा का नाम स्मरण करना, इससे बड़ा कोई कर्म नहीं है दुनिया में। जिसके लिए संतों ने कहा है कि कर्म किए जा, भजन किए जा, नहीं किसी का डर है, और परदेसी का नगर बसे या नहीं किसी का घर है। किसी का घर नहीं है यहाँ। कर्म करो, कर्म मतलब कर्म तो आपको करने पड़ेंगे, क्योंकि भगवान ने गृहस्थ आश्रम में आपको जन्म दिया है।
और उसके साथ कर्म के साथ, कर्म में सफलता नहीं मिलती ना अभी, कभी मिल गई कभी नहीं, क्योंकि आप साथ में निरंतर भजन नहीं करते। भजन करते हो लेकिन कभी कभी, निरंतर नहीं करते। निरंतर करोगे तो ये हो ही नहीं सकता कि आपका काम असफल हो जाए, सफल होगा हंड्रेड परसेंट। लेकिन उसके लिए करना तो आपको स्वयं पड़ेगा। गुरु तो कोई भी है, कोई भी प्रवचन जो करता है वो बता ही सकता है, सिर्फ करना स्वयं पड़ेगा। माँ बच्चे को दूध पिला सकती है, मुंह में लगा सकती है, पीना तो उसे ही पड़ेगा ना। रोटी आप बना के रख दो, खानी तो उसे ही पड़ेगी ना। अब टीचर स्कूल में बच्चों को पढ़ा देते हैं, घर पे आके होमवर्क उसे खुद करना पड़ता है। होमवर्क नहीं करेगा तो पास ही नहीं होगा। अब आपको भी अगर ज्ञान कहीं से भी मिल जाए तो जब तक उसका योग नहीं करोगे तो तब तक कभी भी उसे पा नहीं सकते। उसे पा जब ही सकते हो जब ज्ञान और योग दोनों को मिला लोगे। ज्ञान के बिना योग नहीं और योग के बिना ज्ञान नहीं, दोनों एक दूसरे के साथ ही चलते हैं।